दोस्तों नमस्कार, स्वागत और अभिनंदन है आप लोगों का एक बार फिर से हमारे YouTube channel में। मैं हूं आचार्य के तिवारी। आज बात करेंगे धनु राशि और धनु लग्न वालों के लिए कौन सा रत्न बहुत ही भाग्यशाली साबित होता है, यह रत्न उन्हें कब और कैसे धारण करना चाहिए और आपका व्यक्तित्व कैसा होता है, यह सारी बातें आज की वीडियो में हम आपको विस्तार पूर्वक बताएंगे। तो बने रहें हमारे साथ और देखते रहें। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं आपके व्यक्तित्व के बारे में। धनु राशि के लोग अन्य राशियों की तुलना में ज़्यादा बुद्धिमान होते हैं। ये कई विषयों के ज्ञाता होते हैं। कई बार इनमें ज्ञान को लेकर थोड़ा अहंकार भी आ जाता है। ये स्वभाव से साहसी, विश्वासी, ईमानदार, मिलनसार एवं हंसमुख होते हैं। ये काफ़ी सम्मानित व्यक्ति होते हैं। ये लोग मजबूत इच्छा शक्ति वाले होते हैं। ये लोग किसी भी कार्य को सफलतापूर्वक करते हैं। ये अपने सपनों की दुनिया में डूबे रहते हैं, जिससे इनके रिश्तों में प्रतिकूल असर पड़ता है। जीवन के प्रति इनका नजरिया सकारात्मक एवं ऊर्जावान होता है। ये लोगों के पैसों का हिसाब सही ढंग से करते हैं। ये अच्छे सलाहकार होते हैं, लेकिन बिना मांगे किसी को सलाह देने से आपको बचना चाहिए। धनु राशि के लोग काफ़ी सकारात्मक विचार वाले होते हैं। इनका ध्यान इधर उधर भटकता नहीं है, जो करने की सोचते हैं उसी पर ध्यान केंद्रित होता है। ये स्वतंत्र विचार एवं बड़े दिल वाले होते हैं। ये सच्चे, समझदार एवं ईमानदार होते हैं। साहसी, महत्वाकांक्षी एवं खर्चीले होते हैं। ये दिखने में आकर्षक होते हैं। झूठ का दिखावा इन्हें पसंद नहीं होता। इस राशि के स्वामी गुरु होते हैं। गुरु के कारण इन्हें अपने संतान से एवं अपने दाम्पत्य जीवन में बहुत सुख मिलता है। ये ऐसी जगह काम करना पसंद करते हैं जहाँ पर ये अपने ज्ञान का उपयोग कर सकें। इनके लिए धन का आगमन हमेशा बना रहता है। साथ ही इन्हें गुरु के कारण धन की कभी कमी नहीं होती। ये अपने जीवन में इतनी मेहनत करते हैं कि इन्हें कभी किसी चीज़ की कमी नहीं रहती। इनकी बुद्धि काफ़ी प्रखर होती है। ये काफ़ी सोच विचार कर निर्णय लेते हैं और उसमें सफल भी होते हैं। अपनी बात खुलकर दूसरों के सामने रख सकते हैं। कुछ हद तक स्वभाव से आलसी होते हैं। संतान से पूरा सहयोग मिलता है। दूसरे को अपनी तरफ आकर्षित करने में माहिर भी होते हैं, जिसकी वजह से लोग इनसे इनके दोस्त बनना पसंद करते हैं। इनमें नैतिकता और संस्कार कूट कूट कर भरे होते हैं। ये लोग परिवार को पूरी तरह सहयोग करते हैं। ये लोग जन्मजात जिज्ञासु होते हैं। तर्कशील होने के कारण ये दूसरों के व्यवहार का विश्लेषण करते हैं। धनुराशि के जातक प्यार को एक बोझ की तरह समझते हैं। ये लोग प्यार को प्यार की तरह से नहीं देखते। इनके पार्टनर काफ़ी आशावादी एवं आदर्शवादी होते हैं। वैसे ही लोग बहुत आसानी से प्रेम संबंध में पड़ जाते हैं। इनका खुशमिजाज स्वभाव और आकर्षक व्यक्तित्व हर किसी को अपनी ओर खींच लेता है। धनु राशि के जातक अच्छे प्रेमी बनते हैं। प्यार में ये लोग सच्चे होते हैं और प्रेम में कभी कभी बहुत भावुक हों तो कभी बड़े कठोर दिखाई देते हैं। प्रेम के बिना अपना जीवन इन्हें बेकार लगता है। साथ ही धनु राशि के जातक हमेशा सत्य की खोज में रहते हैं। इसका प्रतीक धनुर्धर है, जिसके पीछे का शरीर घोड़े का होता है। ज्ञान और गति इस राशि का जीवन के प्रति व्यापक दृष्टिकोण है। मजा करने वाले थोड़े लापरवाह, उत्साह से भरे ये लोग विस्तार पूर्वक जीवन जीने में विश्वास करते हैं।
दार्शनिक और धार्मिक दिमाग वाले धनु राशि के लोग जीवन का अर्थ खोजने की इच्छा रखते हैं। ये स्पष्ट विचारक होते हैं। इन्हें तब खुशी होती है जब दूसरे इनकी अच्छी तरह से सोची समझी गई बात से सहमत होते हैं। लेकिन ये कभी-कभी तार्किक, कुंद और कठोर भी हो सकते हैं। ये जितने उत्साही बात करने वाले होते हैं उतने ही उत्साही श्रोता भी होते हैं। ये अपनी ज्ञान की क्षुधा शांत करने के लिए भी दूसरों की बातें ध्यान से सुनते हैं और सूचनाएं एकत्रित करते हैं। ये ज्ञान की खोज में अनंत दुनिया में घूमना चाहते हैं और यदि इन्हें रोका जाए तो ये धैर्य खोने लगते हैं और इन्हें संभालना मुश्किल हो जाता है। साथ ही मकर ये धनु राशि के जातक निडर और मस्तीखोर धनु जातक पार्टी में पहुंचने वाले पहले और जाने वाले आखिरी मेहमान हो सकते हैं। ज्ञान की प्राप्ति के लिए यात्रा करते हैं और हर जगह की संस्कृति और लोगों के बारे में जानना चाहते हैं। ये स्वतंत्र और किसी के प्रति जवाबदेह नहीं होते। इनकी ऊर्जा का स्रोत नए नए रोमांच होते हैं और इन्हें यात्रा के दौरान मिलता है। रिश्तों के प्रति भी इनका यही रवैया रहता है। इन्हें तंग स्थितियों में रखे जाने से नफरत है, फिर चाहे वो शारीरिक हो या भावनात्मक हो। ईमानदार और कभी-कभी उदंड धनु जातक चुनौतियों को स्वीकारना पसंद करते हैं। हालांकि ये खुद को बुद्धिजीवी से ज़्यादा साहसी के रूप में देखते हैं। ये पढ़ने लिखने और अज्ञात विषयों की खोज करने में आनंद लेते हैं। ये अच्छे शिक्षार्थी होते हैं जो बहुत अच्छा परिणाम देते हैं। साथ ही यह लोग अति उत्साह में ऐसी गलतियां कर जाते हैं। ये प्रभावशाली लोगों के संरक्षण का आनंद भी लेते हैं। अति उत्साह में ये उद्देश्य से भटक जाते हैं। असुरक्षा की भावना कारण ये निर्णय और न्याय के प्रति संदेहास्पद हो जाते हैं। धनु जातक स्वतंत्र, उत्साही और ज़्यादा ही खुले वाले होते हैं और ये कभी-कभी अपने सीमाओं का अतिक्रमण करते हैं। ये काफ़ी तेज़ी से बातें करते हैं। कई बार तो इनके साथ तालमेल रखने में मुश्किल होती है। यह कई बार इनके बयान और राय का वजन कम कर देता है। ये अक्सर दूसरों की भावनाओं को चोट पहुंचा देते हैं, लेकिन इनके शब्दों से लोगों को प्रेरणा भी मिलती है। ये उत्सुक, आध्यात्मिक और सच्चे विश्वासी होते हैं। आनंद और विश्वास की भावना से दूसरों को आकर्षित कर लेते हैं। साथ ही धनु राशि में जन्मे जातक अपने प्यार का दिखावा नहीं करते, शायद ही कभी गले लगते हैं या उपहारों का आदान प्रदान करते हैं। इनके लिए प्यार में रोमांच, जंपिंग, पर्वतारोहण, घुड़सवारी, विदेशी स्थलों में घूमने से आता है। साथ ही यह लोग बहुत ही आकर्षक व्यक्तित्व के होते हैं। अब आइए दोस्तों जान लेते हैं आपके राशि रत्न के बारे में। धनु राशि के दोस्तों अब बात करते हैं आपके रत्न के बारे में। आपके लिए पहला रत्न बनता है पुखराज, जो कि आपके लग्नेश का रत्न है। लग्नेश का रत्न कभी भी धारण किया जा सकता है, इसके लिए महादशा अंतरदशा देखने की जरूरत नहीं होती। यह रत्न हम आपको हमेशा के लिए धारण करने की सलाह दी जाती है। असली पुखराज की उम्र पाँच वर्ष की होती है। पाँच वर्ष के बाद आप इसे बदल दें और दूसरा पुखराज धारण कर लें। पुखराज धारण करने से आपके जीवन में क्या बदलाव देखने को मिलेगा? तो यह रत्न व्यक्ति को शिक्षा के क्षेत्र में अच्छी सफलता देता है, उसके ज्ञान और बुद्धि में बेतहाशा वृद्धि करता है, संतान सुख प्राप्त कराता है, धन लाभ देता है, यश और कीर्ति में वृद्धि होती है, दाम्पत्य जीवन बेहतर रहता है, घर पर मांगलिक कार्यक्रम होने के योग बनते हैं। अगर किसी कारणवश आपके विवाह में देरी हो रही हो तो शीघ्रता से विवाह भी करा देता है। अगर वैवाहिक जीवन में किसी भी प्रकार की समस्या चल रही है तो वैवाहिक जीवन आपका सुखमय हो जाता है। पुत्र कामना के लिए भी लोग पुखराज धारण करते हैं। इसके साथ ही संतान को उन्नति और सफलता प्राप्त होती है।
अगर आपके काम में सफलता नहीं मिल पा रही हो, आपके परिवार की उन्नति रुक गई है या फिर आपके सुख और सौभाग्य में कमी देखने को मिल रही है, तो आपको पीला पुखराज जरूर धारण करना चाहिए। पुखराज पहनने से व्यक्ति के अंदर आध्यात्मिक ज्ञान बढ़ता है, योग साधना की तरफ मन अग्रसर होता है, पूजा पाठ में मन लगता है, मानसिक शांति प्राप्त होती है। अगर आप विवाह करना चाहते हैं और किसी कारणवश नहीं हो पा रहा है तो आपको पुखराज रत्न जरूर धारण करना चाहिए। पुखराज धारण करने से भाग्य हर प्रकार से आपका साथ देता है, आपके अंदर आत्मविश्वास पैदा करता है, स्वास्थ्य बहुत अच्छा रहता है। अगर कोई बीमारी आपको परेशान कर रही है, उस बीमारी से आपको छुटकारा मिलता है। आपके चेहरे पर एक नया तेज देखने को मिलता है। नौकरी या व्यवसाय में अच्छी तरक्की प्राप्त होती है। अगर आप धनु राशि या धनु लग्न है तो आपको पुखराज रत्न जरूर धारण करना चाहिए। दोस्तों, दूसरा रत्न आपके लिए बनता है मूंगा। यह आपके पंचमेश का रत्न है और आपके पंचम भाव के स्वामी मंगल बनते हैं। तो जब भी आपकी मंगल की महादशा या अंतर्दशा चल रही हो तो आपको munga ratna जरूर धारण करना चाहिए। मूंगा धारण करने से क्या होगा? तो munga ratna धारण करने से व्यक्ति के अंदर साहस में वृद्धि होती है, दुश्मनों से सुरक्षा करता है, बार बार अगर दुर्घटना हो रही तो उससे बचाव करता है। munga ratna पहनने वाले व्यक्ति को जीवन में शक्ति और जुनून मिलता है, जिससे वह ज़्यादा मजबूत बनता है और अपने कामों को बेहतर ढंग से कर पाने में सक्षम होता है। शारीरिक शक्ति और सहन शक्ति में वृद्धि करता है। जिन लोगों को सबके सामने बोलने में मुश्किल आती है, ऐसे लोगों को munga ratna जरूर धारण करना चाहिए। इसको धारण करने से व्यक्ति के अंदर गजब का आत्मविश्वास आता है। munga ratna धारण करने से व्यक्ति का सोया हुआ भाग्य जागृत हो जाता है। मूंगा धारण करने से व्यक्ति के काम बनने शुरू हो जाते हैं, धन की प्राप्ति होती है। यह रत्न आपके पंचमेश का रत्न है। इसको धारण करने से बेहतर शिक्षा के योग बनते हैं, संतान सुख देता है, अचानक से धन आने की संभावना बढ़ जाती है। जो लोग तंत्र मंत्र पूजा पाठ में विशेष रुचि रखते हैं उनके लिए यह रत्न बहुत ही बेहतर होता है। ऐसे लोगों को बहुत शीघ्र ही सिद्धियां प्राप्त हो जाती हैं। इसके साथ ही जो लोग जुआ, सट्टा, लॉटरी, शेयर मार्केट इन जगहों पर काम करते हैं या इन जगहों पर किस्मत आजमाना चाहते हैं, उनके लिए यह रत्न धारण करना बहुत ही आवश्यक होता है। मूंगा धारण करने से आपको शिक्षा के क्षेत्र में अच्छी सफलता प्राप्त होती है। अगर किसी बच्चे का मन पढ़ाई में नहीं लगता है तो उसे munga ratna जरूर धारण कराना चाहिए। आपकी संतान बहुत अच्छी होती है, संतान को भी उन्नति और सफलता मिलती है। मूंगा धारण करने से मंगल देव की कृपा हमेशा आपके ऊपर बनी रहेगी। मंगल आपके अनुकूल हो जाएंगे और इसकी वजह से सुख समृद्धि, ज्ञान और धन और संतान में वृद्धि करेंगे। दोस्तों, तीसरा और आखिरी रत्न आपके लिए बनता है सूर्य का रत्न माणिक्य। माणिक्य धारण करने से आपके जीवन में क्या बदलाव देखने को मिलेगा? तो माणिक्य धारण करने से व्यक्ति के अंदर आत्मविश्वास और आत्मसम्मान में वृद्धि देखने को मिलती है। यह रत्न पहनने वाले जातक को नेतृत्व शक्ति प्रदान करता है। माणिक रत्न पहनने वालों की गतिशील शक्तियां जैसे रचनात्मक कौशल, बौद्धिक कौशल और संचार कौशल को यह रत्न बढ़ा देता है।
इस रत्न को पहनने से आपके अंदर आत्मबल और सकारात्मक ऊर्जा को बढ़ाने में काफ़ी हद तक मदद मिलती है, जिससे कार्य क्षेत्र में अच्छी प्रगति देखने को मिलती है। इस रत्न का संबंध सूर्य देव से माना गया है। इसे धारण करने से व्यक्ति का सूर्य ग्रह बहुत मजबूत हो जाता है। इसके साथ ही यह आपके भाग्य के स्वामी का रत्न है। इसके धारण करने से व्यक्ति का भाग्य बहुत अच्छा हो जाता है, धन की प्राप्ति होती है, भाग्य हर कदम पर आपका साथ देता है, आपके अंदर आत्मविश्वास को जागृत करता है, स्वस्थ रखता है और जीवन के लिए स्वास्थ्य बहुत ही आवश्यक है। संत शासन सत्ता से जुड़े कार्य बनने शुरू हो जाते हैं। लोग आपसे जुड़ना पसंद करते हैं, आपसे दोस्ती करना चाहते हैं, आपको सरकारी काम करवाने में आसानी होती है, राजकीय कार्यों में अच्छी सफलता प्राप्त होती है। इसको धारण करने से पिता के साथ संबंध बहुत अच्छे होते हैं, पैतृक संपत्ति प्राप्ति का योग बनाता है, लंबी दूरी की धार्मिक यात्राएं अक्सर होती रहती हैं, कार्य व्यवसाय में हर प्रकार की उन्नति प्राप्त होती है और सबसे प्रमुख बात होती है कि आपका भाग्य हर प्रकार से आपका साथ देता है। बहुत सारे लोगों की यही शिकायत होती है कि हम मेहनत बहुत करते हैं लेकिन उस हिसाब से हमें सफलता नहीं प्राप्त हो पाती। आप माणिक धारण करिए, जो भी मेहनत करेंगे उसका पूरा फल आपको मिलेगा। माणिक धारण करने से आपको उच्च शिक्षा की प्राप्ति होती है, बड़े-बड़े कॉलेज और में एडमिशन प्राप्त हो जाता है और उच्च शिक्षा के अच्छे स्तर की प्राप्ति होती है। धनु राशि के दोस्तों, आपके लिए सबसे ज़्यादा अच्छा रंग जो होता है वो है पीला। इस रंग को आप ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। साथ ही लाल कलर का भी इस्तेमाल आप ज़्यादा कर सकते हैं, यह आपके लिए भाग्यशाली साबित होगा। अगर आप यह कपड़े नहीं पहनते हैं तो लाल रंग का रुमाल अपनी जेब में या पीले रंग का रुमाल अपनी जेब में ज़रूर रखें। इसके साथ ही आप लोगों को नीला, काला और हरा इन तीन रंगों से परहेज भी रखना चाहिए। इन रंगों का इस्तेमाल आपको नहीं करना चाहिए। अगर आपके भाग्यशाली दिन की बात करें तो आपके लिए गुरुवार, मंगलवार और रविवार का दिन बहुत ही बेहतर रहेगा। कोई भी नया काम शुरू करना चाहते हैं तो इन तीन दिनों में कर सकते हैं। धनु राशि के दोस्तों, जब भी आपको रत्न धारण करना हो आप अपनी जन्म कुंडली दिखाकर ही रत्न धारण करें। जन्म कुंडली दिखाने के लिए आपको सिर्फ अपनी सही डेट ऑफ बर्थ और जन्म का समय बताना पड़ता है। इससे आपकी जन्म कुंडली बनकर तैयार हो जाती है। दोस्तों, जन्म कुंडली दिखाकर रत्न पहनने से यह पता चलता है कि इस समय आपके जीवन में किस ग्रह की महादशा या अंतर्दशा चल रही है। उस हिसाब से अगर आप रत्न धारण करते हैं तो उस रत्न का फायदा आपको बहुत जल्दी मिलना आरंभ हो जाता है। अगर आप ऐसे ही कोई रत्न धारण करेंगे तो हो सकता है कि आपको वह ज़्यादा फायदा ना पहुंचा सके, लेकिन लग्नेश का रत्न आपको हमेशा के लिए धारण करना चाहिए। इसके लिए महादशा अंतर्दशा देखने की जरूरत नहीं होती। लग्नेश का रत्न कभी भी धारण किया जा सकता है, यह आपका कभी नुकसान नहीं करता है। तो दोस्तों, ये जानकारी थी हमारे द्वारा दी गई। यह जानकारी आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल में अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।